हलो वान विलकम बैक टो फिट फिलिक आज हम बनाने जा रहा है रेस्टरांट स्टाइल मंचाव सूप और इसे बनाने के लिए जो हमें इंग्रीडियन्स चाहिए चलिए वो देख लेते हैं सबसे पहले हमें चाहिए वन फोथ कप पतागोभी, वन फोथ कप गाजल, एक टीबल स्पून अध्रक लसन जिनने मैंने बारिक कट कर लिया है वन फोथ कप फ्रेंच बीन्स, थोड़ा सा यहाँ पे है अन्यन और वन फोथ कप मश्रूम सॉसेज में हमें चाहिए एक टीबल स्पून सरा सॉस, वन टीबल स्पून विनेगर, एक टीबल स्पून चिली सॉस और यहाँ पे है तीन टीबल स्पून कॉन फ्लार अब मैंने यहाँ पे एक कप बॉइड नूडल्स ले लिया है और इसमें हम एक टेबल स्बून कॉन फ्लोर जो है वो डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन्हें अच्छी तरीके से हम हाथों से कोट कर लेंगे साथ में और इन्हें हम डिरेक्ली डालेंगे गरम ओईल में और इसे हम अच्छी तरीके से फ्राय करेंगे दूसरी तरफ मैंने ले लिया है एक पान और उसमें हम डालेंगी 2 टेबल स्पून ओईल जैसे ही ओईल गरम हो हम उसमें डालेंगे अध्रकलसन कुछ सेकिंद्स के लिए इन्हें इसी तरीके से सौटे कर लेंगे फिर इसमें डालेंगे बारिक कटा हुआ अन्यन जैसे ही अन्यन थोड़े ट्रांस्परेंट हम इसमें डालेंगे मश्रूम पत्ता गोबी और इसी तरीके से बाकी की सबजियां भी फिर बीन्स और इन सारी चीजों को अच्छे से हम कुप कर लेंगे लगभग एक मिनट के लिए और दूसरी तरफ हमारे नोडल्स जो है वो रेडी हो चुके हैं इन्हें भी ओल में से निकाल लेंगे यहां पर जो हमारी सबजियां है वो थोड़ी से कुख हो चुकी है तो इसी टाइम पर हम डाल देंगे सॉसस सबसे पहले मैं यहापे ले ले रहे हूँ सॉसस फिर इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस विनेगर और सारे सॉसस को हम कुछ सेकिंद्स के लिए कुख कर लेंगे और कुछ सेकिंद्स बाद हम इसमें डालेंगे लगभग 300 ml पानी और फ्लेम को रखेंगे हाई पे इसमें डालेंगे सॉल्ट टेस्ट और एक अच्छे से बॉइल आने देंगे तब तक हम यहाँ पे जो बचा हुआ कॉन्फलोर है उसमें थोड़ा सा पानी डालके उसे डिसॉल्फ कर लेंगे कुछ इस तरीके से यहाँ पे सूप में अच्छी तरीके से बॉइल आना शुरू हो गया है इसी टाइम पे हम डालेंगे कॉन्फलोर और अच्छे से मिक्स होते हुए इसे बॉइल कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए गैस को हम करेंगे स्लो और यहाँ पे हमारा जो सूप है वो अच्छी तरीके से रेडी हो गया है इसे हम कर लेते हैं सर्फ यहाँ पे एक बाउल में ऐसे सर्फ कर ले रही हूँ फिर अम इस पे टालेंगे थोड़ा सा फ्रिश्ली चॉप्ट गोरियंडर लीव्स और फ्राइड नोडल्स तो यहाँ पे हमारा रेस्टरांट स्टाइल मंचासू प्रेडी है आप इसे जरूर ट्राय करें दू हिट दे लाइक बटन सब्सक्राइब करें शेयर करें हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी में